हम में से कई लोग सोचते हैं कि खुशी पाने के लिए हमें मेहनत करनी पड़ती है, जैसे काम में बढ़ोतरी, सभी लक्ष्यों को पूरा करना, सही साथी मिलना या किसी विदेशी छुट्टी पर जाना। लेकिन जब मैं अपने खुशहाल पलों के बारे में सोचती हूँ तो वे अक्सर ऐसी चीज़ों में शामिल नहीं होते। वास्तव में खुशी हमेशा सबसे सरल और अनजाने पलों में आती है, जैसे कि मेरे कुत्ते को दोपहर की सैर के लिए उत्साहित देखना या अपना मन पसंदीदा शौक करना। इसने मुझे सोचने पर मजबूर कर दिया कि शायद खुशी इतनी जटिल नहीं है। इसे किसी विशेष शर्त पर आधारित नहीं होना चाहिए और इसके लिए पूरे जीवन का समर्पण करने की आवश्यकता नहीं होनी चाहिए। क्या होगा अगर हम खुशी को अपने दैनिक जीवन में मिलने वाले छोटे खजानों के रूप में देख सकें? यदि हम अपने मन को इस दृष्टिकोण से बदल दें तो कितने लोग इसे प्राप्त करने के लिए दौड़ना छोड़ देंगे और प्रत्येक क्षण का आनंद लेना शुरू कर देंगे, जैसा कि यह है, एकदम सरल। अब मुझे लगता है कि एक खुशहाल जीवन किसी विशेष परिणाम का इंतज़ार नहीं कर रहा है, बल्कि यह हमारे दैनिक जीवन में खुशी के छोटे छोटे क्षणों को एकत्रित कर रहा है। और जब मैंने अपने दृष्टिकोण को बदला है, मैंने देखा कि खुशी, खुश रहने के अवसर हमेशा प्रचुर मात्रा में होते हैं और यह हम पर निर्भर करता है कि हम उन्हें देखें और उन्हें अपनाएँ। Finding joy in small things. मैंने एक बार एक उदाहरण पढ़ा था जिसमें कहा गया था, यदि आप सैर में खुशी नहीं पा सकते तो आप इसे नौका में भी नहीं पा सकते। छोटी छोटी चीज़ों में खुशी पाना सीखें और हर छोटे पल के लिए जीना चाहिए। Focus on what's within your control. मैं अक्सर उन चीज़ों के बारे में चिंता करती थी जो पूरी तरह से मेरे नियंत्रण से बाहर थी, जैसे कि लोग मेरे बारे में क्या सोचते हैं, क्या मैंने किसी को नाराज़ किया है, मैं अपने काम में कैसा कर रही हूँ, भविष्य में क्या होगा, आदि आदि। केवल उन चीज़ों पर ध्यान केंद्रित करना जो मेरे नियंत्रण में है, मुझे अपने जीवन की दिशा को प्रभावित करने के लिए सशक्त बनाता है और मुझे वर्तमान क्षण में जीने के लिए प्रेरित करता है। Connect with the nature. हमारे व्यस्त दैनिक जीवन में मैं बाहर टहलने जाती हूँ और प्रकृति से जुड़ने की पूरी कोशिश करती हूँ ताकि अधिक जीवित महसूस कर सकूँ। हम हर दिन दिन भर एक गतिविधि से दूसरी गतिविधि में व्यस्त रहते हैं, इसलिए मैं अपना फ़ोन बंद करती हूँ और माइंडफुलनेस का अभ्यास करने की कोशिश करती हूँ। यह बेहद हीलिंग और मूड को उठाने का एक सरल और उपयोगी तरीका है। प्रैक्टिस ग्रैटिट्यूड रूटीनली। जब हमारे जीवन में चीज़ें अच्छी होती हैं, तब कृतज्ञ का अभ्यास करना महत्वपूर्ण होता है। लेकिन मुझे लगता है कि यह और भी महत्वपूर्ण होता है जब हम कठिन समय से गुज़रते हैं, क्योंकि चाहे चीज़ें कितनी भी ख़राब क्यों ना हो जाएँ, मुझे सच में विश्वास है कि हमारे जीवन में आभारी होने के लिए हमेशा कुछ ना कुछ होता है। हाल ही में मैं अपनी माँ और कुत्ते के साथ नई जगहों की खोज करने, अच्छे मौसम का आनंद लेने और अपने आशीर्वादों पर विचार करने के लिए आभारी महसूस कर रही हूँ। यह वास्तव में मुझे दुनिया की सबसे खुशकिस्मत लड़की महसूस कराता है। यह बहुत ही सरल और संभवतः बासी लगता है, लेकिन मैं आशा करती हूँ कि आप इसे आज़माएँ और अपने जीवन में अभी हो रही सभी अच्छी चीज़ों के बारे में सोचें, उनकी सूची बनाएँ और उन्हें लिखें। और सच मानिए, यह आपको एक बहुत ही अच्छा और आनंद का अनुभव महसूस कराएगा। Take time to slow down. आपने आखिरी बार कब धीमे होकर किसी से बात की थी जिससे आप प्यार करते हैं? जब जीवन बहुत ही व्यस्त और भारी लगता है तो मुझे उम्मीद है कि आप कुछ समय निकाल कर जानबूझकर धीमे करें और उस सभी जादू को अपनाएँ जो धीमी गति के साथ आता है। अपने मित्रों से, अपने प्रियजनों से बात करने का सुख और धीमे धीमे चीज़ों को करने का सुख अपनाना भी एक आवश्यक चीज़ है। Embrace the contrast of life. चाहे समाज कुछ भी कहे, मुझे लगता है कि हर समय हर स्थिति में खुश रहना अवास्तविक है। कभी कभी हमें अवर्णनीय दर्द, दुख या चुनौतियों का सामना करना पड़ता है। Challenges that life inevitably throws at us, I know from first hand that toxic positivity only results in denial, suppressed emotions, takes away from the richness of the human experiences. I don't believe in ignoring the so called negative emotion, but accepting it for what it is and rising above it despite the circumstances.
Don't compare yourself to others. तकनीकी और सोशल मीडिया की वजह से हम पहले से कहीं अधिक जुड़े हुए हैं और यह हमें दूसरों के जीवन को सतह से देखने का मौका देता है। हम केवल उनके हाइलाइट्स देखते हैं और यह सोचना आसान हो जाता है कि वह हमसे कई ज़्यादा खुश हैं, लेकिन सच्चाई यह है कि हमें पूरी कहानी नहीं जानते, उनके संघर्ष और दर्द को नहीं जानते। हमें अपनी यात्रा पर ध्यान केंद्रित करना चाहिए और सहानुभूति और समझ के साथ आगे बढ़ना चाहिए, न कि ईर्ष्या और निर्णय के साथ। हमारी खुशी या दुख दूसरों पर निर्भर नहीं करता। हमें बताइए कि आपके लिए खुशी आखिर क्या है in the comment section. Hare Krishna.